वेल्कम टू माई चैनल ग्लोरियस गार्डन में आपका स्वागत है तो आज यह हम बात करेंगे बॉंसाई ट्री तो अनोखा ये सा पोधा है जो हमने बॉंसाई ट्री बनाया है मिनी यूफोबिया जो तक्रिबन पांच साल से हमारे पास ग्रो हो रहा है हमने इसको कटिंग से ही ग्रो किया था और अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है आप देख ही सकते हो कितना ब्यूटिफुल बॉंसाई ट्रीज है इसके अंदर हमने एलिफंट का टोई भी लगाया हुआ है इसलिए ताकि इसकी शोभा भी बहुत बढ़ा सके आप भी ऐसा बॉंसाई प्लान अपने घर में उगा सकते हैं इजी टू ग्रो है यह प्लान केक्टस प्रजाइति का प्लान का आ जाता है अगला हमारा बॉंसाई ट्री है पॉमो ग्रेनेट बॉंसाई ट्री यानि कि अन्नार का पेड जो हमने रोक यानि कि जो पत्थर पत्थर आता है उसके साथ हमने जोइंट करके इसको उगाया है आप देख सकते हैं कितना ब्यूटिफूल यह प्लान्ट है अभी तो यह तक्रिबन तिन साल का ही हुआ है इसका जो बर्सों बढ़ेगे उसी हिसाब से इसका सेब भी अच्छा हो जाएगा और ब्यूटिफूल लगेगा यह हमने सीट जो आते है अनार के उससे ही हमने उगाया है बहुत इजी तरीके से उगा सकते हैं आपके घर में ही और हमने अपने बॉनसाइ गार्डन में इसको अच्छी तरीके से उगाया है आप भी अपने घर में एसा बॉनसाइ ट्री उगाये ताकि आपकी घर की सोभा भी बढ़ा सके और एशे छोटे छोटे टोईज होते हैं वो भी आप रख सकते हैं ताकि आप अपने बॉनसाइ ट्री को अच्छा ब्यूटिफूल बना सके अगला प्लांट है नीमबू का प्लांट यानि की लेमन बॉनसाइ ट्री यह हमारे पास पांच साल से है हमने इसको शिट से ही उगाया है इसको उगाना बहुत ही इजी है और इसमें ऐसे छोटे छोटे पत्थर भी लगा सकते हैं जिनसे आपकी अच्छी लगे बॉनसाइ ट्री और यह हमारे पास टेडी टेडी है टेडी बीर इसका भी टोई हमने रखा हुआ है ताकि बॉनसाइ ट्री की सोभा बढ़ा सके बड़ाई खुबसूरत पोधा है हमारे पास आप भी ऐसे बॉनसाइ ट्री उगा सकते हैं इजी ली अब यह पोधा है कोलो केशिया यानि की अडवी का पोधा इसको बॉनसाइ प्लांट हमने बनाया है तक्रिबंद यह हमारे पास तीन साल से है हमने इसको इसकी जो गाठाती है उन से उगाया था तो आप देख सकते कितना ब्यूटिफुल एपोधा है इसके पत्ते जो होते वो भी बड़े ब्यूटिफुल लगते है और इसको हमने अच्छा जो आता है बॉनसाइ पोट उसमें ही ग्रो किया है और बड़ा खुबसू और यह पोधा दिखने में लगता है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो कर दोस्तो